हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, उसी के साथ साथ बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ है सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, अगर आप चाहो तो उनको भी स्टडी कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में उनका भी मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। चलो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अमेरिकन बाजार का हालचाल क्या चल रहा है, ठीक है 122 पॉइंट्स डाउन है। सो क्लोजिंग कैसे होती है उसके हिसाब से कल हमारी ओपनिंग भी देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। हालांकि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी यहाँ पे इस, अ, संडे के वीडियो में बताया था कि यहाँ पे बाजार में नेगेटिव पॉइंट के लिए कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स बाजार में मिल रहे हैं, इसके चलते बाजार में प्रेशर हम लोग को देखने को मिल रहा है। ठीक है, ये नॉर्मल की प्रक्रिया है, प्लस माइनस होता रहता है। पेटीएम की बात करें, पेटीएम में भी गजब की गिरावट देखने को मिली, आठ साढ़े आठ परसेंट के आसपास की गिरावट, राइट। जोमेटो में भी हम लोग को गिरावट देखने को मिली। जितने भी new technology, new age technology वाली कंपनीज है उनमें गिरावट देखने को मिली। और कल के दिन भी मैंने आपको बताया था कि जोमेटो में गिरावट के पीछे का कारण एक साल का लॉकिंग जैसे खत्म हो गया, वही खतरा अभी Paytm, car trade, PB fintech जैसी कंपनीज के और भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो एक बहुत बड़ा अपडेट देखने को मिल रहा है कि crude oil, India crude oil कितना इंपोर्ट करवाता है रशिया से, बहुत ही कम। बट फिलहाल बताया गया है कि क्यू वन का डेटा सामने आ चुका है, हम लोग लगभग साढ़े चार परसेंट से ज़्यादा हम लोग यहाँ पे 4.7 टाइम्स हम लोग को ज़्यादा क्रूड ऑयल यहाँ पे रशिया से हम लोग डिस्काउंटेड क्रूड ऑयल रशिया से इंपोर्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो एक डेटा है जिसके आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, आप सब लोगों को पता है फाइव जी स्पेक्ट्रम से रिलेटेड, अ, यहाँ पे जो बोली है, ऑक्शन है, वो शुरू होते हुए देखने को मिल चुका है। एंड इसी से रिलेटेड पहला खबर यहाँ पे सामने भी आते हुए देखने को मिल चुका है। फाइव जी ऑक्शन से related bid amount exceed 1.45 lakh crore. First दिन से ही हम लोग को इतनी ज़बरदस्त यहाँ पे चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। हालांकि इसके चलते अगर हम लोग देखें अदानी का जैसे एंट्री यहाँ पे हुआ है, हर किसी को यहाँ पे पता है कि इसके चलते खास करके एयरटेल की हालत बहुत ही ख़राब यहाँ पे होने वाली है। रिलायंस की बात करें, बहुत पैसा है उनके पास, वो अच्छी खासी टक्कर यहाँ पे दे सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो सरकार की ओर से एक बहुत बड़ा, अ, मतलब अनाउंसमेंट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अनाउंसमेंट मतलब क्या कि सरकार को यहाँ पे, अ, अ, मतलब जो क्रिटिसिज्म देखने को मिला बीच में कि जीएसटी से रिलेटेड यहाँ पे पहले सरकार ने खुद बोला था, आज भी यूट्यूब के ऊपर वीडियो है राइट, कि हम लोग खाने पीने की चीज़ों के ऊपर जीएसटी नहीं लगाएंगे। एंड हाल ही में ही जीएसटी से रिलेटेड हम लोगों ने खबरें देख ली कि यहाँ पे आप लोगों ने जो भी नॉर्मल बेसिक बेसिक चीज़ें हैं उनके ऊपर जीएसटी लगा दिया, तो आम आदमी के ऊपर तो ये बहुत ही नेगेटिव न्यूज़ है। तो इससे रिलेटेड यहाँ पे फिलहाल सरकार ने यहाँ पे बोला है, फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बात बोली है कि जीएसटी काउंसिल, अ, कॉमन मैन के इंटरेस्ट में यहाँ पे, अ, काम कर रही है यहाँ पे, और इसके ऊपर फिलहाल तो फोकस यहाँ पे रखा हुआ है। सो ज़रूर आपको इस स्टेटमेंट से रिलेटेड क्या यहाँ पे जवाब देना, आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में यहाँ पे दे सकते हो। बट इतना हम लोग कह सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे जो डिमांड की गई थी, मेन मकसद क्या था कि आज फाइनेंस मिनिस्टर इससे रिलेटेड बातचीत यहाँ पे करने वाली थी। डिमांड ये थी कि अभी जीएसटी जो लगाया गया था खास करके पनीर के ऊपर, राइट, वो हनी के ऊपर, वो प-, वापस लिया गया, बट, अ, मतलब वापस लिया जाए ऐसे रिक्वेस्ट था, बट हकीकत में ऐसा तो कुछ यहाँ पे हुआ नहीं है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आईएमएफ की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इंडिया का जो जीडीपी फोरकास्ट है उन्होंने 80 बेसिस पॉइंट से कम कर दिया एंड 7.4% तक इंडिया की जीडीपी रह सकती फॉर द फाइनेंशियल ईयर 23। ये आईएमएफ ने फिलहाल तो ये बात यहाँ पे सामने रख दी है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे यूटीआई एएमसी, यूटीआई एएमसी के नंबर्स अगर ओवरऑल देखेंगे ठीक ही लगेंगे, बट जो कंपनी का मेन ऑपरेटिंग इनकम है उसमें हम लोग को क्वार्टरली ईयरली गिरावट देखने को मिली है। सो जरूर अगर आप चाहो तो इस कंपनी के कल बाजार के प्रति क्या रिएक्शन रहता है इस कंपनी के ऊपर फोकस बना के रख सकते हो। देन बात करेंगे RELAXO फुटवेयर, बहुत ही कमाल का मल्टी बैगर स्टॉक है, बहुत ही कमाल के रिटर्न्स ऑलरेडी जनरेट करके दे चुका है। पाँच साल की बात करें तो ऑलरेडी कंपनी 300% से ज़्यादा के रिटर्न्स में, यस ये बात हकीकत वाली है कि फिलहाल की अगर हम लोग बात करें, वैसे तो देखा गया तो हर कोई यहाँ पे परेशानी है, तो इसके चलते ये भी कंपनी में हम लोग को गिरावट देखने को मिल रहा है। इन्फ्लेशन का साफ साफ झटका देखने को मिल रहा है, प्लस जीएसटी के दरों में जो बदलाव किया गया था इसमें भी इस कंपनी को अच्छा खासा झटका यहाँ पे लगा है। इसके चलते कंपनी के नंबर में इतना कुछ जोश देखने को नहीं मिला है। सो बाजार के इनके नंबर कैसे लगे, अच्छे लगे या नहीं लगे, ये कल देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। पर्सनली मैं अगर मेरी बात करूँ, year on year basis okay okay performance दिखा है तो ठीक ही नंबर हम लोग इसको बोल सकते हैं। वैसे कंपनी बहुत बढ़िया है, आप चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे एड शॉप ई रिटेल ASRL की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, मैं आप लोगों को वार्न करना चाहूँगा, ये बहुत ही रिस्की कंपनी है। मैंने सिर्फ आप लोगों को एक बार स्टडी करने के लिए यहाँ पे इससे रिलेटेड वीडियो बनाकर यहाँ पे बताया था। इसका अर्थ ये नहीं कि आप ब्लाइंडली जाके बहुत ज़्यादा पैसा लगा दो, बहुत ही गलत बात है। क्यों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, अल्टीमेट माइक्रो कैप कंपनी, 200 करोड़ का भी मार्केट कैप नहीं है, ऐसे कंपनी की कोई गारंटी नहीं होती है। हाँ इतना बात पक्का है कि कंपनी अभी तक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रही है एंड कंसिस्टेंसी के साथ अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रही है। हालांकि कंपनी के आज की भी अगर हम लोग Q1 के नंबर की बात करें अफलातून नंबर से, एंड इसी के बदौलत आप देख सकते हैं पाँच साढ़े पाँच छः परसेंट की तेजी देखने को मिली है। एक साल की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी ने जो परफॉर्मेंस दिखा है वो बहुत ही शानदार है, मतलब 47% के रिटर्न्स। एंड अगर मैं आपको यहाँ पे पाँच साल का डेटा की बात करें तो हज़ार परसेंट के रिटर्न्स है। एंड प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कंपनी ने बोनस स्प्लिट कॉर्पोरेट एक्शन भी एक बार हमें दे दिया है। बट इसका अर्थ ये नहीं कि आप बहुत ज़्यादा लालची होकर इस कंपनी में बहुत ज़्यादा पैसा लगा दो। मैं अगेन कहना चाहूँगा ऐसे कंपनियाँ बहुत ज़्यादा रिस्की होते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे टाटा स्टील। यस दोस्तों, टाटा ग्रुप की अगर मैं बात करूँ तो टाटा स्टील एक बड़ी कंपनी है एंड यूके में फिलहाल ये अपने बिजनेस को शट डाउन करने का प्लान यहाँ पे कर रहे हैं। सो डेफिनेटली हम लोग ये कह सकते हैं एक बहुत ही नेगेटिव न्यूज़ है एंड इससे रिलेटेड कभी भी बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पे हो सकता है। एक बार मैं नीचे चेक कर लेता हूँ इससे रिलेटेड कोई लेटेस्ट अपडेट फिलहाल देखने को मिल रहा है तो चले कोई लेटेस्ट अपडेट नहीं, जैसे आ जाएगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। नेक्स्ट बात करेंगे IRCTC है, अगर आपके पास जरूर कंटिन्यू यहाँ पे कर लेना। अगेन कहना चाहूँगा ये सारे लॉन्ग टर्म वाले स्टॉक है, ऑलरेडी अच्छे रिटर्न दे चुके हैं, राइट। जिन्होंने अभी अभी एंटर किया है उनको ये तकलीफ होगी। IEX के नंबर की बात करें तो बाजार को इतनी कुछ खास नंबर्स नहीं लगे, तीन परसेंट के आसपास की गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है, बट कंपनी बढ़िया है, आप लोगों को पता है। नेक्स्ट बात करेंगे ITC। ITC का 300 प्लस की क्लोजिंग के उप-, मतलब उसके ऊपर ट्रेड होना स्टार्ट यहाँ पे हो चुका है, राइट। सो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे पोजीशन भी बनाई होगी।
आप भी चाहो तो यहाँ पे बना सकते हो ऐसे, अगर आप चाहते हो, अगर आपको कंपनी बिजनेस वाइज अच्छा लगता है तो आप जरूर जा सकते हो along with the stop, but strict stop loss रख लेना, क्योंकि यहाँ पे वापस अगर ये मतलब तीन सौ, तीन, एग्जैक्टली थ्री हंड्रेड पे मत रख लेना, रखना है तो टू नाइन्टी, टू एट्टी के आसपास आप लोग रख सकते हो अगर आपकी उतनी कैपेसिटी है उतना तो, राइट। वैसे तो कंपनी खराब नहीं है एंड एक अगस्त को अगर कंपनी अच्छे नंबर दिखाती है तो बहुत बड़ी तेज़ी की भी संभावना यहाँ पे हम लोग को ITC में देखने को मिल सकती है, हालांकि उसके लिए एक तारीख का इंतजार करना पड़ेगा। नेक्स्ट बात करेंगे तो दोस्तों तो ADANI WILMAR, ADANI WILMAR already मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, इन स्टॉक से रिलेटेड जरूर कंटिन्यू कर लेना। यहाँ पे अदानी के स्टॉक्स, वैसे अदानी का जमाना चल रहा है तो अच्छे खासे रिटर्न्स आपको आज नहीं तो कल मिलेंगे ही। YES BANK की बात करेंगे तो लगातार गिरावट देखने को मिले। पाँच दिन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जितनी तेज़ी यहाँ पे पकड़ ली थी YES BANK ने, बीच में आपको याद होगा कमाल की तेज़ी देखने को मिली थी। एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट YES BANK के मैनेजमेंट की ओर से देखने को मिला था कि ज़्यादा टाइम नहीं है, अभी कुछ ही क्वार्टर का इंतजार है, उसके बाद एक टर्न अराउंड देखने को मिलेगा। दो बड़े इन्वेस्टर यहाँ पे आएंगे जो दस दस परसेंट का यहाँ पे निवेश यहाँ पे कर सकते हैं, मतलब माल उठा सकते हैं। बट उसके बाद जितना भी अभी तक कंपनी के नंबर देखने को मिले उसके हिसाब से हम लोग को वापस उसी लेवल पे YES BANK वापस नीचे आते हुए देखने को मिला है। ठीक है, लर्निंग वाला स्टॉक है, बार बार आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ, यहाँ पे कोई भी जल्दबाजी करने की जरूरत आप लोगों में यहाँ पे होनी नहीं चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे WIPRO, या फिर अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इन्फोसिस, जितने भी बड़े दिग्गज IT companies है, या साफ साफ चीज़ें समझ में यहाँ पे आ रही है कि एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस के कारण यहाँ पे ज़बरदस्त हम लोग को एक गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है। बाकी जितने भी IT companies की अगर हम लोग बात करें, छोटे स्मॉल IT companies, usually उन्होंने अच्छा नंबर्स यहाँ पे दिखाया। मतलब दस में से अगर हम लोग बात करें छः से सात छोटे IT companies ने वाकई में इंप्रेसिव नंबर्स यहाँ पे दिखाए। हाँ, कुछ ऐसे कंपनीज है उनका परफॉर्मेंस इतना कुछ खास यहाँ पे नहीं है और उनका तो पिटाई मार्केट तो अलग लेवल से करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे L I C, L I C already बता चुका हूँ, कंपनी के जन नंबर आएंगे तभी हम लोगों ने यहाँ पे डिसीजन लेना है, उसके पहले यहाँ पे रैंडमली जाना नहीं है। एंड जो मैंने आप लोगों को बताया है कि यहाँ पे LIC का जो पुराना लेवल है, जब तक यहाँ पे LIC रीच नहीं करता है तब तक इसके बारे में लंबी अवधि के लिए आप लोगों ने फिलहाल तो सोचना भी नहीं है, राइट। पहले ही ऑलरेडी मार्केट में यहाँ पे प्रेशर देखने को मिल रहा है। एंड प्लस अगर हम लोग बात करें तो एक बहुत बड़े साइज़ का ये आईपीओ था, गवर्नमेंट कंपनी, प्लस यहाँ पे आगे इनसे, अ, स्टेक सेल से रिलेटेड क्या फैसला आएगा उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क, तो बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है। तो यहाँ पे जोश में आके कोई भी ऐसा कदम आप लोगों ने उठाना यहाँ पे नहीं है कि डायरेक्टली जाके बहुत बड़ा माल खरीद ले करके। सो इतना कहना चाहूँगा, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, जब तक ये अपने पुराने लेवल तक नहीं आता तब तक रुकना है, या फिर कंपनी के नंबर्स देखने कंसिस्टेंटली अच्छे आते हैं तब जाके आप इसके बारे में विचार कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे, यस, इस कंपनी से रिलेटेड पता नहीं आज पूरा कमेंट सेक्शन यहाँ पे भरा हुआ है, मैंने तो आज तक इससे रिलेटेड कभी एक वीडियो भी मैं शायद से बनाया भी नहीं होगा। Tanla प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड, यस, इससे रिलेटेड बहुत सारे लोगों के रिक्वेस्ट है, शायद से बहुत सारे लोगों के पास रहेगा भी। एंड आज के दिन तो ट्वेंटी परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। यस, कंपनी के नंबर्स मैंने रीड कर लिए, स्टैंड अलोन जो कंपनी के नंबर्स थे वो, वो क्वार्टरली ईयरली दोनों ओपन वे से हम लोग को खराब देखने को मिले एंड कंसोलिडेटेड भी देखा गया तो इतना कुछ स्ट्रेंथ नजर यहाँ पे नहीं आया है। सो और कुछ नहीं है दोस्तों, यहाँ पे स्ट्रेट अवे हम लोग को समझ में आया कि कल के दिन कंपनी के नंबर थे एंड नंबर के प्रति रिएक्शन था, तो यहाँ पे किसी ना किसी ने तो बड़ा माल लगाया होगा, तो उनको वो पर्सनली वो नंबर अच्छे नहीं लगे होंगे तो उनमें से किसी ने तो यहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉफिट बुकिंग की, जिसके चलते सीधा ये स्टॉक हम लोग को 20 परसेंट के लोअर सर्किट में जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड अगर कंपनी का मैंने रिकॉर्ड भी देख लिया कि पाँच साल में कंपनी ने बहुत ही कमाल के रिटर्न्स यहाँ पे दिए हैं, तो ऑब्वियसली अगर वैसे रिजल्ट देखने को नहीं मिलेंगे तो जिन्होंने बड़ा माल खरीदा होगा तो उन्होंने ही बड़ा माल यहाँ पे बेचा है, जिसके चलते कंपनी नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो देखा गया तो मैं इतना कुछ इस कंपनी को ट्रैक नहीं करता, ये भी आईटी सेक्टर से ही बिलोंग यहाँ पे करता है, राइट। इससे बढ़िया बढ़िया ऑप्शन ऑल्टरनेटिव बाजार में अवेलेबल है, वहाँ पे मैं जाना पर्सनली पसंद यहाँ पे करता हूँ। बट येस, कंपनी के जो मार्जिन है इतने मतलब देखा गया तो उतने कुछ स्ट्रेंथ यहाँ पे नज़र नहीं आए, जिसके चलते यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि एक रिएक्शन है कि यहाँ पे बाजार में जैसे मैं कहता हूँ कि कुछ लोगों को नंबर अच्छे लगते हैं, कुछ लोगों को ख़राब, कुछ लोगों को बहुत अच्छे तो कुछ लोगों को बहुत ख़राब। तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं किसी बड़े प्लेयर को नंबर बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे, उनकी जो उम्मीद थी वो एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं नंबर आए, तो उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे की है, जिसके चलते स्टॉक हम लोग को गिरते हुए फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो आशा करता हूँ दोस्तों जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी सारी यहाँ पे कवर कर ली। वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है प्रॉपरली यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों को ये सारे videos free of cost provide कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।